Hello everyone, welcome to Quant Study. आज मैं फिर आ गई हूँ आपकी ये 3 डे सीरीज़ को लेकर। आज हम फिर फोर स्टेट्स पढ़ेंगे इंडिया की, ठीक है। अ, मैंने आपको इससे पहले की स्टेट्स जो हैं, एक लेक्चर कल अपलोड हो गया हुआ था, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिए। और अगर इससे पहले की स्टेट्स पढ़नी है तो आपको वो सारी स्टेट्स कहाँ मिल जाएंगी, ये प्लेलिस्ट आपके पास अवेलेबल है, जनरल अवेयरनेस की प्लेलिस्ट, या ये आप प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में जाकर चैनल की देख सकते हैं। यहाँ पर इंडियन जियोग्राफी और एंशिएंट हिस्ट्री की सारी क्लासेस में मैंने आपको पर वीडियो दो दो, अ, जो स्टेट्स हैं वो करवाई हुई हैं। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। अगर आप नहीं देखना चाहते तो डोंट वरी, संडे को टेलीग्राम ग्रुप पे आपको इसकी पीडीएफ कंबाइंड, कम, अ, जो, अ, कंबाइंड पीडीएफ है वो मिल जाएगी, आप वहाँ पर जाकर भी पढ़ सकते हैं। आप उसे अपने फ़ोन में रखिए, लैपटॉप में रखिए और रिवाइज़ करते रहिए ताकि एग्ज़ाम तक आपको ये चीज़ें याद हो जाएं। ओके, सो मैं आपको करवा रही हूँ आपका जनरल अवेयरनेस का section JKSSB class 4 की रिक्रूटमेंट के लिए, विच इज़ ऑफ 40 मार्क्स। अगर ये सब टॉपिक्स आपको देखनी है तो अगेन आपको ये प्लेलिस्ट में जाइए, यहाँ पर सारे टॉपिक्स अवेलेबल हैं, आपको जो टॉपिक पढ़ना है आप जाकर पढ़ सकते हैं। So let's start our video for the day. अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है, आई विल हाईली रिकमेंड कि आप जाकर पहले वो देख लीजिए and then come to this video. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर अगर आप अभी नए आए हैं हमारे चैनल पे तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर, अ, आपने सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक्स आपको चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। आई विल, अ, एडवाइस यू कि आप जाकर सोशल मीडिया हैंडल्स को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पर हमारे चैनल की अपडेट्स आती रहती हैं और टेलीग्राम पे आपके लिए स्पेशली डिज़ाइन क्विज होते हैं ताकि आप लोगों की रिविजन होती रहे। Okay, so let's move forward and let's look at the states जो आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। So the first state for the day is Rajasthan. इसकी कैपिटल है जयपुर, ठीक है। इसे, अ, राजस्थान को बेसिकली जाना जाता है अपने कल्चर के लिए, और जो यहाँ पर सबसे फेमस चीज़ है जहाँ जो अट्रैक्ट करती है that is Thar desert. Other than that, uh, आपकी, अ, white sorry blue city, pink city, ये सब जो हैं वो राजस्थान में ही हैं। तो you need to tell me in the comment section today कि ब्लू सिटी और पिंक सिटी किन सिटीज़ को बोला जाता है। Okay, I will be waiting for your comments, so make sure कि ये वीडियो ख़त्म होने के बाद आप अपनी रिसर्च करें and come back and tell me कि वाई ब्लू सिटी और पिंक सिटी किसे बोला जाता है, ठीक है। ये दो डिफरेंट सिटीज़ हैं जो राजस्थान में ही हैं। यहाँ की जो मेजर रिवर्स हैं वो हैं चंबल, साबरमती, बनास और लूनी। लूनी अकेली रिवर है जो डिसअपेयर हो जाती है, मतलब ये रिवर जो है ये कभी जो सी है आपके वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाती, ये रास्ते में ही डिसअपेयर हो जाती है, ठीक है।
अ, अगर आप राजस्थान की लोकेशन देखें तो ये देखिए, ये है राजस्थान आपका, ये बहुत ही बड़ी स्टेट है, अ, एज पर लैंड, ठीक है। स्टेट एनिमल की अगर हम बात करें तो कैमल है। स्टेट बर्ड की बात करें तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है। स्टेट फ्लावर की बात करें तो रोहिड़ा है, ठीक है। उसके बाद वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत कुछ है। जंतर मंतर है, अगर आप कहेंगे कि जंतर मंतर दिल्ली में है तो नहीं, जंतर मंतर राजस्थान में भी है और दिल्ली में भी है। और इनका क्योला, अ, Keoladeo national park, Chittor fort, अ, चित्तौड़गढ़ फोर्ट, ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। अगर आपको कभी मौका मिले राजस्थान जाने का तो आप ज़रूर देखिएगा। Kumbhalgarh, Ranthambore fort, अ, Jadgaon fort, Amber fort और जैसलमेर फोर्ट। तो यहाँ पर मोस्टली आपको फोर्ट्स मिलेंगे राजाओं के, जो कि राजपूत राजाओं के फोर्ट्स हैं, and these are very beautiful, ठीक है। और रामसर साइट्स में भी आपकी संभार लेक आ जाती है और क्योलादेव नेशनल पार्क आ जाता है, ठीक है। So this is your facts for Rajasthan. Let's move forward to our next state. So our next state is Sikkim, ठीक है। सिक्किम इज दी स्टेट जो कि आपकी भूटान और नेपाल के बीच में ये जो छोटी सी स्टेट आपको दिख रही है, this is Sikkim. It is known for its first, uh, ये फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट है, ठीक है। Uh, one of the world's principal producers of cardamom, यहाँ पे इल-, इलायची मिलती है आपको। Lies astride the shortest route from India to Tibet. अगर सिक्किम से होकर इंडिया से तिब्बत का सबसे शॉर्टेस्ट रूट है, ठीक है। कंचनजंगा जो है यहाँ पर ही है, and, uh, it is of this height. ये कंचनजंगा के बारे में मैंने आपको ज्योग्राफी में पढ़ाया था। This is the high, third highest peak in the world, and then यहाँ पर ही हिमालयन जूलॉजिकल पार्क भी है, ठीक है। Then comes the rivers. So यहाँ पर कौन-कौन सी रिवर्स बहती हैं? तीस्ता और रंगीत। यहाँ का स्टेट एनिमल है रेड पांडा, स्टेट बर्ड है ब्लड फिसेंट और स्टेट फ्लावर है नोबल ऑर्चिड, ठीक है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं वो हैं, अम, कंचन, कंचनजोंगा नेशनल पार्क, ठीक है, Kanchenjunga national park, and then national indicator जो है that is Sikkim large cardamom. मैंने अभी आपको बताया it's the principal producers of cardamom, तो आपका जो जियोग्राफिकल इंडिकेटर है वो भी वही बन जाएगा, ठीक है। So let's move forward to our next state. So the third state for the day is Telangana. Telangana की कैपिटल है हैदराबाद। पहले ये पार्ट हुआ करता था आंध्र प्रदेश का, बट अब आज, अ, अब आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती बन गई है, एंड तेलंगाना जो है उसकी कैपिटल हैदराबाद है। ओके, आई एम सॉरी, ये आई गेस, अ, रिपीट हो गया है, ये, अ, रिपीट हो गया हुआ है।
आप इसे प्लीज़ इग्नोर कीजिए। यहाँ पे मेजर रिवर्स जो है वो है मूसी रिवर और कृष्णा रिवर। यहाँ का स्टेट एनिमल है चिताल, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर और स्टेट फ्लावर जो है वो है रानावारा, ठीक है। नेशनल पार्क्स जो है यहाँ के हैं Mahavir Harina national park, Mrugavina Mrugavani national park, Kasu Brahmananda Reddy national park, ठीक है। सो ये सब यहाँ के नेशनल पार्क्स हैं। Let's move forward to the next state. Next state is our Tamil Nadu. इसकी कैपिटल है चेन्नई। अगर आप इसकी लोकेशन देखें तो दिस इज़ तमिलनाडु, ठीक है। सो मेजर रिवर्स हैं यहाँ पे कावेरी, वेग, वेगाई, पलर और तमी तमीरा परानी। स्टेट एनिमल है यहाँ का नीलगिरी तहर। स्टेट बर्ड है यहाँ का एमराल्ड डोव या फिर डव, ठीक है। और स्टेट फ्लावर जो है वो है ग्लोरी लिली, ठीक है। यहाँ पर जो हेरिटेज साइट्स हैं दैट आर, ये आपने कहीं ना कहीं पढ़ रखी होंगी, नीलगिरी माउंटेन रेलवे। ये आप अ, अगर आपके पास time है आप गूगल कीजिएगा, ये इतनी सुंदर रेलवे ट्रैक बनी हुई है, ठीक है। तो इसे देखिएगा एंड कभी time मिला तो आप यहाँ पे घूमने भी ज़रूर जाइएगा। महाबलीपुरम के जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो भी यहीं पर हैं। एंड जो चोला टेम्पल्स हैं, चोला टेम्पल्स आपने कहाँ पर, चोला टेम्पल्स के बारे में आपने कहाँ पढ़ा था? आपने पढ़ा था मिडिवल हिस्ट्री में। तो चोला टेम्पल्स जो हैं वो भी यहीं पर हैं, ठीक है। So these are some famous Chola temples जो कि तमिलनाडु में पाए जाते हैं। So with this I complete your video. ये फिर आज मैं आपके लिए चार स्टेट्स लेकर आई थी। आई होप आपको पसंद आई होएगी। uh, तेलंगाना का कुछ मिस टाइप इशू आ गया, डोंट वरी, मैं पीडीएफ में उसे ठीक कर दूंगी। ओके, सो आप पीडीएफ में जाकर देख लीजिएगा उसे। Till then you keep studying hard. मैं कल फिर एक वीडियो लेकर आऊँगी आपके लिए, वहाँ पे फिर चार स्टेट्स होंगी and with that I will complete your INDIAN STATES. Okay, so I hope आपको आज का लेक्चर पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और अगर कोई सजेशन है या आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। So for now good, thank you.